दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारी क्लास में और हम आज शुरू करने जा रहे हैं ARTICLES. ठीक है, एक वीडियो पहले भी बना था लेकिन वो एक साधारण बेस था, क्विज कराए थे, उसी के आधार पर आज की वीडियो को हम कंप्लीट करेंगे। यहाँ हम रूल वाइज जो है कंप्लीट टॉपिक को पढ़ने वाले हैं, इसलिए आप अभी से तैयार रहें। कुछ एक आपके कर्तव्य, कुछ एक हमारे कर्तव्य। हमारे कर्तव्य कि हम इस टॉपिक को अंत तक लेके जाएं। आपके कर्तव्य ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को ऐड करिए हमारी एप्लीकेशन पे, सब्सक्राइब, शेयर और लाइक जो है वो ज़रूर बनता है आपका। इसी के चलते चलते एक दिन सफलता हासिल हो जाएगी। जी हाँ, हमने एक ध्येय बनाया है हमारा जो है वर्तमान में जिस परीक्षा की तैयारी चल रही है जूनियर अकाउंटेंट की, उसी के लिए वीडियोस बनाए जा रहे हैं। तो आप चाहे यूट्यूब के माध्यम से, चाहे आप हमारी एप्लीकेशन के माध्यम से आप हमसे जुड़े रहिए और अच्छा कंटेंट जो है एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट आपको अवेलेबल होगा। शुरू करते हैं हमारा टॉपिक ARTICLES। पहली बात तो ये है कि पिछले कुछ दिनों से हम एक टॉपिक पढ़ रहे हैं, चार दिनों से, ठीक है, determiners. Determiners ये टॉपिक हम पढ़ते पढ़ते हमने जो है लगभग आठ जो है वर्ड्स हमने देख लिए हैं, आठ नहीं देखे, ज्यादा देख लिए, ठीक है, ईच एवरी सम एनी और छह वर्ड लिटिल और फ्यू वाले, छह और चार दस देख लिए हैं। अब वर्तमान में हम ये देख रहे हैं कि determiners का एक और भाग होता है जिसे हम कहते हैं ARTICLES, जिसे हम कहते हैं ARTICLES. ARTICLES ये ARTICLES नाम का टॉपिक प्रीवियसली जो है हम अलग से पढ़ते थे, बुक्स में आप आठवीं दसवीं में अलग से पढ़ने को मिलता था, लेकिन हम इसको determiners में ही शामिल करेंगे। जैसी मर्जी आपकी, जैसा कर लीजिए। हमने देखा कि determiners जो है वो नाउन के पहले प्रयोग किए जाते हैं और इस नाउन का रेफरेंस बताते हैं। Determiners इस नाउन के लिए प्रयोग किए जाते हैं। मैंने ये निशान थोड़ा सा उल्टा लगा दिया, आप इसको ऐसे देखिए कि ये जो नाउन है इस नाउन के लिए ये determiner प्रयोग होगा। यानी यहां पर हमने बात करी थी कि ये क्या बताएगा, रेफरेंस बताएगा। किसका? नाउन का। रेफरेंस कैसा है, रेफरेंसेस में हमने क्या देखा था, है ना, हमने देखा था कि स्पेसिफिक है या फिर जेनेरिक है, जेनेरिक है, ठीक है। उसी तरह से डेफिनिट है कि इनडेफिनिट है, ठीक है। इस तरह के रेफरेंसेस देखे थे, पोकल, मल्टल वगैरह वगैरह रेफरेंसेस थे। हम इसको कंप्लीटली भी पढ़ेंगे। यहां पर हम अगर ARTICLES की बात करें तो ये भी क्या है, किसी नाउन के पहले प्रयोग होंगे। यानी एक जो है रूल बना लीजिए कि जहां आर्टिकल वहां नाउन होगा ही होगा, ठीक है। यानी अगर कोई वर्ड है, यानी आर्टिकल का प्रयोग जो है वो हमने किया है, तो यहां आने वाला वर्ड नाउन ही होगा हमेशा। अगर ये नाउन नहीं है, अगर ये नाउन नहीं है तो ये प्रोनाउन तो बिल्कुल नहीं होगा। ये कई बार एडजेक्टिव आ जाता है, कई बार वर्ब आ जाता है, कई बार एडवर्ब आ जाता है। इन सभी जो है लफड़ों के अलावा हम ये सोच लें कि आर्टिकल के बाद में नाउन आएगा या फिर ये शब्द आएंगे तो नाउन बनेंगे ये।
ठीक है, ज्यादा माइंड में कहानी सेट नहीं करनी अपने को कि ये वर्ब कैसे आता है, एडजेक्टिव कैसे आता है, समझ जाओगे धीरे धीरे। लेकिन ये ख्याल रखें कि यहाँ पर जो नाउन होगा या तो वो नाउन होगा, अदरवाइज कोई और वर्ड है तो वो नाउन का फंक्शन करेगा, है ना, ये ध्यान में रखें। तो ये क्या करते हैं ARTICLES, क्या करते हैं, किसी नाउन के रेफरेंस के लिए यहाँ पर जो है वो प्रयोग किए जाते हैं। अब रेफरेंस किस कितने प्रकार के होते हैं, यहाँ पर आर्टिकल के माध्यम से दो प्रकार के रेफरेंसेस जो बताए जाते हैं और इन्हें हम सामान्य अंग्रेजी के दौरान हम कह देते हैं ये क्या है, ARTICLES के टाइप है। यानी हम बात कर सकते हैं डेफिनिट, डेफिनिट और इनडेफिनिट आर्टिकल, इनडेफिनिट आर्टिकल। ये देखिए, यानी हम ये कह सकते हैं कि these two are the types of articles, है ना। ठीक है, हम ये कह सकते हैं कि ये जो क्या है ARTICLES के टाइप है। और या फिर मैं अपनी बात करूँ या अपनी भाषा में कहूँ तो these are the references, यानी किसी भी नाउन के साथ आर्टिकल लगने का मतलब है वो नाउन या तो डेफिनिट है या फिर इनडेफिनिट है। ठीक है, ये दो नाउन आप हमेशा, दो नाम आप हमेशा ध्यान में रखें। ये दो प्रकार सामान्यतः माने जाते हैं। जब हम अपनी बुक पढ़ते हैं, हमारी जो है फेवरेट बुक जिससे हम पूरा कंटेंट पढ़ते हैं, सब, सबसे ज्यादा उसी पर फोकस करते हैं, उसमें एक बात लिखी गई है। ठीक है, उस बात को पढ़ने से पहले आप इस बात का ख्याल रखें कि आर्टिकल जो है दो प्रकार के होते हैं, डेफिनेट और इनडेफिनेट, और संख्या में कितने होते हैं ये आप कह सकते हैं। तो संख्या में यहाँ पर डेफिनेट में हम ये कह सकते हैं कि the article जो है डेफिनेट होता है, और यहाँ पर अगर हम कहें ए, ए और एन, ये क्या होते हैं, इनडेफिनेट होते हैं। इस तरह की कहानी हमारे सामने हम पढ़ते आए हैं। अब चक्कर क्या है, चक्कर क्या पड़ा कि जब हम हमारी बुक फेवरेट बुक रेड ना लाल किताब में देखते हैं तो क्या पता चलता है कि आर्टिकल की को परिभाषित करते हुए वो कुछ ऐसे लिखते हैं। क्या लिखते हैं कि मैं पढ़ के बताता हूं, the word a और एन एंड the, ऐसे लिखा हो जाता है कि the word a और एन एंड the, ये भाषा लिखी हुई है। इस भाषा से आप क्या समझ सकते हो, क्या समझेंगे, ए और एन, या तो ए या और। ये तो हो गया पहला, ये तो हो गया पहला आर्टिकल और ये हो गया दूसरा आर्टिकल। इन्होंने क्या है, भाषा के माध्यम से बताया है कि आर्टिकल के जो दो, दो टाइप होते हैं उसी तरह से दो ही आर्टिकल होते हैं। ठीक है, ए और एन, ए और और वर्ड लगा है, और का मतलब क्या है, अल्टरनेटिव है। ठीक है, कंजक्शन के दौरान आप पढ़ोगे कि ये अल्टरनेटिव है। अल्टरनेटिव का मतलब या तो ए आएगा या एन आएगा, ये दोनों अपने आप में जो है वो एक ही वर्ड है। ठीक है, इन्होंने लिखा है एंड कहां लगाया है, अगर ऐसे होता, अगर ये तीन होते तो ऐसे लिखते कि ए एन एंड द, इस तरह से ये भाषा होती ए एंड एन द। इन्होंने क्या करा, यहाँ और लगाया, इसका मतलब ये दोनों एक ही चीज है। उदाहरण के तौर पर मैं अगर ये कहूं कि ए ही एन है, ठीक है, ए ही एन है, ए का प्रयोग ही एन का प्रयोग है, बस एक साउंड का फर्क है। कैसे फर्क है कि हम जहां पर लिखते हैं ए बॉय, ए बॉय, उसी तरह से यहां पर हमने लिखा है ना एन आई, एन आई। अब ये दोनों वर्ड है तो ए ही, लेकिन यहां पर साउंड की डिस्टरबेंस के कारण क्या हुआ, इन्होंने एन का प्रयोग कर दिया, ठीक है। उसी तरह से यहां अगर हम देखें, अगर हम यहां देखें तो ऐसे लिख सकते हैं द बॉय, द बॉय और द आई, इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहां पर द और द दोनों एक ही चीज लगा, चाहे आप कॉन्सोनेंट साउंड देख लो चाहे वाउल साउंड देख लो, इसलिए यहां पर द को एक ही माना है। यहां पर बॉय, ब और ई, अ जो साउंड है, आ जो वर्ड है, यहां पर वोवल है, वाउल साउंड है, सॉरी यहां पर कॉन्सोनेंट है, यहां पर वाउल साउंड है, तो वाउल साउंड से पहले एन लगा दिया, क्यों? ताकि आपका जो है बोलने के अंदर जो फ्लो है वो एग्जैक्ट रहे, सही रहे। एन आई, ए आई, ए आई, ए आई, ये वर्ड जो है वो आपको डिस्टर्ब कर रहा है, ए आई। मुद्दा क्या है कि ये दोनों शब्द एक ही है, इसको अगर हम ऐसे लिखेंगे तो ज्यादा सही हैंगे। किस तरह से कि ए के साथ हमने एन लगा दिया, ये वाला बात, ये वाली बात अगर हम ये वाली बात लिखेंगे तो ज्यादा सही होंगे। क्यों? क्योंकि एन हमने है ना लगाना भी है और नहीं भी लगाना। कब लगाना है? जब साउंड वाउल आ जाए, किसी खाली जगह के जस्ट बाद में साउंड वाउल आ जाए। तो ये बात है, किताबों का ज्ञान कहता है, किताबी भाषा ये कहती है कि आर्टिकल दो प्रकार के होते हैं और दो ही होते हैं, ठीक है। हमने पढ़ा नहीं ढंग से उसको, कैसे कि ए और एन, और ए और एन, और का मतलब दो नहीं होते, एक ही होता है। कोई किसी को कहते हैं ना कि गांव जाना है, ठीक है, बोले या तो तुम जाओ या तुम जाओ, यू और यू, कितने जाएंगे बताओ? एक ही जाएंगे, ठीक है। होता है ना कि या तो चाय पी लो या कॉफी पी लो, ठीक है, और लगाया बीच में चाय और कॉफी, ठीक है, तो एक ही मिलेगी भाई साहब। तो यहां पर ये दोनों वर्ड एक ही है। तो आप आज के बाद ये कहना सीख लीजिए कि there are two types of article, that is to say definite and indefinite, और two words are there, two articles are there, the और ए एन। ए एन को एक साथ ही बोलिए आप। फिर जो है बात ये आती है दूसरी बात कि आर्टिकल के बाद में नाउन आएगा। आर्टिकल दो प्रकार के होते हैं, संख्या में दो होते हैं, तो ये नाउन कैसी कैसी प्रवृत्ति के आने चाहिए, ये बात जानने के लिए, ठीक है, आप यहां पर हम एक टेबल जो है क्रिएट कर लेते हैं जिसके माध्यम से आप इस चीज को अच्छे से सीख पाओगे।
है ना। इस चीज को अच्छे से सीख लीजिए आप। देखिए कैसे, अगर हमने द का प्रयोग करना है तो पहली बात हम नाउन की बात करें, नाउन की बात करें तो नाउन दो प्रकार का होता है। एक तो होता है काउंटेबल, ठीक है, काउंटेबल में आ जाता है सिंगुलर और प्लूरल, ठीक है, ये कहानी है। और एक होता है अनकाउंटेबल, एक होता है अनकाउंटेबल। सुनिए जरा, क्या देखना है, है? गाना नहीं गा रहा, सुनिए तो और जरा रुकिए तो सुनो। पहली बात क्या है कि अगर हमें द आर्टिकल यूज करना है तो हम काउंटेबल सिंगुलर नाउन का प्रयोग कर सकते हैं। अगर द आर्टिकल का यूज ना यूज करना है तो काउंटेबल प्लूरल नाउन भी यूज करते हैं, ठीक है। मतलब ये दोनों वर्ड द के साथ प्रयोग किए जा सकते हैं। उसके बाद हम बात करें तो हम अनकाउंटेबल नाउन के लिए भी द का प्रयोग कर सकते हैं, यानी नाउन कैसा भी हो द का प्रयोग किया जा सकता है, बशर्ते कि वो डेफिनेट हो, बशर्ते कि वो डेफिनेट हो, ठीक है, हाँ जी। उसके बाद हम बात करें ए और एन की, तो सेम परिस्थितियाँ यहाँ पर लिख देते हैं, काउंटेबल सिंगुलर, काउंटेबल प्लूरल और अनकाउंटेबल नाउन, ठीक है। इन दोनों में अगर देखें तो यहाँ पर सिंगुलर के साथ प्रयोग होता है, इनके साथ प्रयोग नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो ये भी एक कहानी अच्छी है कि आप पहले से ही पता कर लीजिए कि ARTICLES का प्रयोग किन किन के साथ किया जा सकता है, ठीक है। तो अब आपको यह पता चला कि अगर इंडेफिनेट होगा, है ना, अगर डेफिनेट होगा तो सभी प्रकार के नाउन के साथ द आर्टिकल का प्रयोग किया जा सकता है। अगर इंडेफिनेट होगा तो क्या होगा, काउंटेबल सिंगुलर के साथ ही ए एन का प्रयोग होगा, अदरवाइज नहीं करेंगे। तो इनके साथ क्या करेंगे, एक और वर्ड आता है बुक्स में, या बुक्स में कह सकते हैं हम, या फिर अन्य परिस्थितियों में भी ये कह सकते हैं कि किताब में एक ऑप्शन आता है। देखिए एक बड़ी अच्छी बात है कि जब कभी भी आप आर्टिकल के क्वेश्चन देखोगे तो आप जो है ऑप्शन नंबर ए के अंदर आप पाओगे अ, ऑप्शन नंबर बी में आप पाओगे एन, ऑप्शन नंबर सी में आप पाओगे द, और ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो होगा क्रॉस। क्रॉस इसे कहते हैं zero article, zero, zero article कहते हैं, या फिर इसको अन्य भाषा में कहते हैं नो आर्टिकल, है ना, नो आर्टिकल। ये चार शब्द आपको मिल सकते हैं, ये तीन तो रहेंगे, जीरो क्रॉस लगेगा, जीरो और नो आर्टिकल। अब इसकी बात करते हैं, ये जो है, है ना, यानी हम जो है तीसरा पॉइंट बना ही लेते हैं, या तो ये, या फिर जीरो, या फिर नो आर्टिकल।
ये तीसरे प्रकार को हम देख सकते हैं, हम किताब से थोड़ा सा अलग कह सकते हैं। देखिए अगर हम द का प्रयोग करें तो सभी के साथ डेफिनेट हो, तो अगर इनडेफिनेट हो तो सिर्फ काउंटेबल सिंगुलर, तो बचा क्या, काउंटेबल प्लूरल और अनकाउंटेबल, इनके साथ क्या लगेगा, मैं यहां पर लिख देता हूं काउंटेबल सिंगुलर, काउंटेबल प्लूरल और काउंटेबल सॉरी अनकाउंटेबल, अनकाउंटेबल। तो यहां पर जो है इसके साथ जीरो प्रयोग जो है वो हो सकता है और नहीं भी हो सकता। ये मैं यहां पर ऐसे लिख दूं तो ज्यादा सही रहूंगा शायद। कैसे कि काउंटेबल प्लूरल और अनकाउंटेबल नाउन, इन परिस्थितियों में जीरो आर्टिकल का प्रयोग जो है वो किया जा सकता है। मतलब जहां ए प्रयोग नहीं होगा वहां वो कर देना, है ना, जहां ए का प्रयोग नहीं हो वहां पर जीरो कर दो। यही मतलब होता है। अभी दा तो लगेगा नहीं तो क्या लगेगा, ये क्रॉस लगाया ही पड़ा है, ठीक है, वैसे देख सकते हो। तो ये कहानी है पूरी इसकी आर्टिकल की, कि इस तरह से समझना है। अब हमारा सवाल ये है कि ARTICLES का प्रयोग किस तरह से किया जा सकता है। जैसे सेंटेंस लिखता हूं मैं, पहला सेंटेंस इसका, पहला सेंटेंस लिखता हूं मैं इसका, जैसे ये यूज डेफिनेट, ठीक है, मैंने लिखा the boy on the chair, ठीक है, the boy on the chair is, आगे कुछ भी लिख दिया, the boy on, यहां पर क्या है, बॉय से पहले the article लगा दिया, बॉय से पहले क्या लगा दिया, the article लगा दिया, बॉय से पहले the article क्यों लगा दिया, क्योंकि ये ऑन the chair यानी लड़के बहुत सारे हैं, ठीक है, तो हिंदी कैसे बनेगी, जो से हिंदी बनेगी, लड़का जो चेयर पर बैठा है या चेयर पर खड़ा है, कुछ भी कर सकते हैं, the boy on the chair, ठीक है। तो ये जो से, ये स्पेसिफिक हो गया, मान लो दस लड़के हैं, दस में से एक चेयर पे बैठा है, तो हम उसको कैसे बताएंगे, the boy on the chair, countable singular. फिर दूसरा देखिए, ठीक है, the boys, the boys in the class, in the class are, आगे कुछ भी आ जाए। अब देखो बॉयज प्लूरल आ गया, इससे पहले द लगा दिया, क्यों लगाया, क्योंकि लड़के जो क्लास में है सिर्फ उन्हीं की बात की जा रही है, जो से हिंदी बन रही है। यानी हम क्या कर रहे हैं, एक फ्रेज लगाकर या एक क्लोज लगाकर हम क्या कर रहे हैं, इस नाउन को क्या कर रहे हैं, डेफिनेट कर रहे हैं। ये मैं बता रहा हूं सामान्यतः। तीसरा जो वर्ड है वो ये है कि the milk, the milk, the milk was in the jug, was in the jug.
हैज, कुछ भी आ जाए आगे। अब इसमें मिल्क वर्ड आ गया, मिल्क वर्ड से पहले द लगा दिया। अब द लगते ही ये डेफिनेट हो जाता है। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पर एक क्लोज लगा दी, वोज इन द जग, यानी दूध जो जग में था, ठीक है। तो ये हम क्या कर रहे हैं, काउंटेबल सिंगुलर यहाँ पर स्पेसिफिक किया, किसके आधार पर, फ्रेज लगाकर, ठीक है। काउंटेबल प्लूरल यहाँ पे किसके आधार पे किया, फ्रेज लगाकर, और अनकाउंटेबल किसके आधार पे किया, क्लोज लगाकर। तो ये कुछ ना कुछ वर्ड इस नाउन के साथ आगे जोड़कर, कोई फ्रेज, कोई क्लोज, कोई वर्ड जोड़कर हम क्या कर देते हैं, इसको डेफिनेट बना देते हैं और ये द आर्टिकल हो जाता है, ठीक है। क्या हो जाता है, द आर्टिकल। उसी तरह से मैं यहाँ पर अगर लिखूं, ठीक है, ऐसे लिखना पड़ेगा हमें क्या, there is, there is a boy, there is a boy in the class, in the class. अब देखो देयर इज वहाँ पर कोई लड़का है, है ना, कोई लड़-, क्लास में कोई लड़का है। अब इसमें इन द क्लास यहाँ पे भी लगा हुआ है, यहाँ पे भी इन द क्लास जो है वो लगा हुआ है, लेकिन ये नहीं कहेंगे कि ये डेफिनेट बन गया, ठीक है। There is a boy in the class, यहाँ पे ए लगा है, क्यों लगा है, क्योंकि ये नाउन कैसा है, सिंगुलर है, और क्या है, इनडेफिनेट है, हमें ये नहीं पता कि कौन सा लड़का है, क्या विशेषता उसकी, कोई विशेषता नहीं बताई गई, इसलिए जो है वो क्या कर दिया, सिंगुलर कर दिया। काउंटेबल प्लूरल के साथ नहीं लगेगा। अब यहाँ पर क्या है, ठीक है, बॉयज आर प्लेइंग सीधा बन जाएगा, क्या बन जाएगा, बॉयज आर प्लेइंग। अब देखो यहाँ पर थोड़ा सा एक जो है एक्सपेरिमेंट करके देखिए, यहाँ पर खाली जगह छोड़ दी मैंने, ठीक है, यहाँ पर खाली जगह छोड़ दी। अब इस जगह में क्या आ सकता है, अगर कोई नाउन प्लूरल है, प्लूरल है तो या तो जीरो आर्टिकल आ सकता है या फिर द आ सकता है। अब द क्यों नहीं आएगा भाई साहब, क्यों नहीं आएगा, क्योंकि ये सिंगुलर, अ, सॉरी डिफाइन नहीं किया। बॉयज आर प्लेइंग, लड़के खेल रहे हैं, कौन से लड़के खेल रहे हैं हमें पता नहीं है, तो लगाओ जीरो आर्टिकल। क्या लगाएँगे, जीरो आर्टिकल लगाएँगे, जीरो आर्टिकल, ठीक है। देखो there is a boy in the class, class में कोई लड़का है, है कि नहीं, ये बात पता चली। यहाँ पर सिंगुलर है तो सिंगुलर के साथ द भी लग सकता है और ए एन भी लग सकता है। जीरो का अभी जिक्र नहीं करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, है ना। आप देखिए यहाँ पर ए आर्टिकल क्यों लगा, क्योंकि यहाँ आर्टिकल जो है वो जीरो लगेगा नहीं, सिंगुलर लिखा नहीं, यहाँ या यहाँ। अब द क्यों नहीं लगा, क्योंकि ये डिफाइंड नहीं है भाई, इसकी विशेषता नहीं बताई गई, इसलिए यहाँ पर नहीं लगाया। बॉयज आर प्लेइंग में बॉयज प्लूरल के साथ या तो ये लगेगा या फिर ये लगेगा, ठीक है। अब इन दोनों में से वो ही क्यों सेलेक्ट किया हमने, क्योंकि ये स्पेसिफाई नहीं है, डिफाइन नहीं किया गया है, डेफिनेट नहीं है। उसके बाद देखिए खाली जगह के बाद देखते हैं, ठीक है।
Sugar is very costly, ठीक है, हाँ, शुगर इज वेरी कॉस्टली। अब देखो शुगर वर्ड जो है अनकाउंटेबल वर्ड है, ठीक है, कैसा वर्ड है? अनकाउंटेबल वर्ड है, अनकाउंटेबल नाउन है। अब अनकाउंटेबल के साथ ये तो ये आता है, ए एन लगेगा नहीं या ये आएगा। अब हमने क्या लगाना है, यहां पर नो आर्टिकल लगाना है। क्यों लगाना है? क्योंकि ये स्पेसिफाई नहीं है। अगर यहां पर ऐसे लिख दे कि the sugar in the pot, the sugar on the shelf, इस तरह से on the shelf, on the shelf है ना, इन द पॉट, ऐसे वर्ड लगा दे तो हम द आर्टिकल का प्रयोग कर सकते हैं। ये परिस्थितियां होती है। आर्टिकल को समझना ऐसे है, पहले ये डिफाइन कर लीजिए, आप शॉर्ट नोट्स बना लीजिए, उसके बाद की बात आगे की है। अब दूसरी बात देखिए, ठीक है, अगर हम बात करें, अगर हम बात करें, क्या बात करें, ए और एन की बात करें, ए और एन की बात करें, तो इनके मीनिंग पर बड़ा जो है वो विचार, विचार जो है वो बड़े रहते हैं कि ये मीनिंग होता है। सामान्यतः हम एक मानते हैं इनका मीनिंग, क्या मानते हैं? एक मानते हैं। तो इनके मीनिंग की बात करते हैं। वैसे मैंने बताया भी है प्रीवियस क्लास में, लेकिन एक जो है मैंने नहीं बात बताई, डिटेल यहां पर पढ़ेंगे। तो हमने लिखना है meaning of a oblique an, ये आप लाइन जो है वो अपने नोट्स में लिख लीजिए। तो पहला पॉइंट है, पहला पॉइंट है कि इनका मीनिंग एक होता है। इनका मीनिंग क्या होता है? एक होता है। और इसके लिए आता है जहां पर एक बनता है ना वहां पर बनाइए, ठीक है। I have a book, I have a book, मेरे पास किताब है या फिर मेरे पास एक किताब है। यहां पर इसका मीनिंग एक कह सकते हैं, I have a book, I have a book ऐसे कह सकते हैं, ठीक है। I found a watch, क्या बोलेंगे? I found a watch, मुझे एक घड़ी मिली, रास्ते में जा रहा था, भेलपुरी खा रहा था और घड़ी मिल गई, ठीक है। दूसरा जो मीनिंग है, ठीक है, उसका हम बोलेंगे ओल। क्या बोलेंगे? ओल। ओल मने सभी, ओल मने सभी के सेंस में। अब ये सभी कब होगा? जब हमारा सेंस क्या होगा? जेनेरिक होगा। क्या होगा? जेनेरिक होगा, ठीक है। इसे कहते हैं स्पेसिफिक सेंस, स्पेसिफिक सेंस है। अब जेनेरिक सेंस का मतलब क्या हो जाता है? पूरी प्रजाति, नाउन की, नाउन की पूरी प्रजाति की बात की जाती है, ठीक है, पूरी प्रजाति की। जैसे मैं बात लिखूं कि ए Man should be, a man should be strong. यहां पर अ वर्ड, ठीक है, यहां पर ए वर्ड जो है वो लगाया गया है। इसकी हिंदी अपने क्या बनाते हैं, एक आदमी को क्या लिखना है, एक आदमी को स्ट्रोंग होना चाहिए, ठीक है, एक आदमी को कि सभी आदमियों को, जो आदमी है उसको सभी ऑल, ये क्वालिटी सभी में होनी चाहिए, इसलिए इसका मीनिंग ए का मतलब बोलेंगे कैसे, आदमी को स्ट्रांग होना चाहिए, इसका मतलब एक को नहीं सभी को। तो इसका सेंस कैसा है, जेनेरिक है। ये बात, ये बात स्ट्रांग होने वाली बात सभी पर लागू की जा सकती है। इसका सेंस कैसा है, जेनेरिक, और इसको रिप्लेस किससे कर सकते हैं, ऑल से, ठीक है, ऑल से कर सकते हैं, ठीक है। हाँ जी, यहां पर इसका मीनिंग जो है वो तीसरा मीनिंग है, वो सम का भी लेता है, सम, सम, ठीक है। जब हम किसी भी प्रकार में ये कह सकते हैं, जब हम आर्टिकल के रूल्स पढ़ेंगे तब हम बात करेंगे कि जब कोई चीज अननोन होती है ना, तो हम उसके लिए क्या कर देते हैं, ए का प्रयोग कर देते हैं। जैसे हम ये कह सकते हैं सम का मतलब कोई है, कुछ नहीं है यहां पर, कोई, हिंदी क्या बनेगी, कोई से हिंदी बनेगी, ठीक है। A boy is waiting outside, a boy is waiting outside, a boy is waiting outside, कोई लड़का बाहर है ना, एक लड़का बाहर इंतजार कर रहा है, एक है, ठीक बात है, जच रही है, लेकिन क्या हम उसको जानते हैं ना, जानते हैं क्या, नहीं जानते। जब हम किसी चीज को नहीं जानते हैं ना, तो इस हिंदी बनती है कि कोई लड़का बाहर इंतजार कर रहा है, इसलिए कोई वर्ड लगा दिया, ठीक है। तीन बातें होगी ना, ठीक है। चौथी बात देखिए, चार नंबर पर देखिए, चार नंबर पर आ जाता है सेम वर्ड। सेम, सेम का मतलब है ना एक जैसा, ठीक है। इसका एग्जाम्पल वही है, पेपर में फेमस जो है एग्जाम्पल बहुत बार पूछा जाता है, birds of a feather flock together, ठीक है। कैसे बोलेंगे, birds of a feather flock together. अब यहां पर बर्ड्स ऑफ सेम फीदर आएगा, birds of same feather word जो है वो आएगा, ठीक है। तो यहां पर सेम एक जैसे के मीनिंग से। तीसरा जो है ना, पांचवा रूल जो है वो वेरी इंपॉर्टेंट है। पांचवा रूल है वो जो वेरी इंपॉर्टेंट है, इसका मतलब यहां पर कोई हिंदी नहीं होगी, कोई मीनिंग होगा ही नहीं, वेरी इंपॉर्टेंट, कोई मीनिंग नहीं होगा इसका। यहां पर क्या हो जाता है कि जब हम वाक्य में सब्जेक्ट, वर्ब और कॉम्प्लीमेंट का पैटर्न बनाते हैं, ठीक है, तो वर्ब होती है, वर्ब जो होती है ना, वर्ब होती है वो होती है बी वर्ब। बी का मतलब is am are was verb. जैसे हम यहां पर क्या करेंगे, सब्जेक्ट प्लस में प्लस में वर्ब, और वर्ब कौन सी होगी, बी वर्ब होगी, प्लस में कॉम्प्लीमेंट, प्लस में कॉम्प्लीमेंट। ये जो है परिस्थिति हमने मिलने वाली है। जैसे he is space teacher, he is space teacher. अब इस सेंटेंस में यहां पर टीचर ये क्या है, सिंगुलर है, तो यहां पे क्या आएगा, ए आएगा। He is teacher सीधा कुछ नहीं होता। अगर ये नाउन है तो यहां पर क्या होगा, वो आर्टिकल लेगा, ठीक है। He is a teacher, he is teacher, he is teacher गलत है, ही is teacher गलत है और ही इज अ टीचर सही है। अब यहां पर ए का कैसे बनाएंगे, ए की हिंदी क्या बनाएंगे, वह एक अध्यापक है, ये हिंदी बनाएंगे जो कि सही नहीं है। अब यहां पर वह अध्यापक है इतना ही बनाना पड़ेगा, इस परिस्थिति में इसकी हिंदी जो नहीं बनेगी, ठीक है। तो ये पांच जो है वो मीनिंग होते हैं आर्टिकल के, इन articles a और एन के, ठीक है। द में भी इस तरह की परिस्थितियां बनती है, लेकिन द में इसको, द में तो बिल्कुल काउंट नहीं करेंगे। आप पिछली स्लाइड में देखिए ना जरा कि the boy on the chair, लड़का जो चेयर पे है, अब इसमें द को क्या हिंदी बनाई, कुछ हिंदी बनाई नहीं बनाई, ठीक है। The boys in the class, लड़के जो क्लास में है, तो द क्या हिंदी क्या बनाई, कुछ नहीं बनाई, ठीक है। The milk was in the jug, है ना, दूध जो जग में था, हिंदी क्या बनाई, नहीं बनाई। तो the word की कोई भी हिंदी सामान्यतः नहीं बनती, बस सेंस होता है डेफिनेट का, ये वाला, ये चीज, वो चीज, वो ज, वो दूध जो जग में पड़ा था, ठीक है। तो इस तरह का सेंस होता है। उसी तरह से यहां पर एक मीनिंग है, एक होता है, एनी होता है, कोई होता है, यहां पर है ना एनी, सम के साथ एनी वर्ड लिखे लेना, टॉमसन एंड मार्टिनेट की बात कर ले तो वो भी सही है। सम और एनी और कोई एक ही है, तीनों बातें, कि जब किसी चीज को अनजान होता है ना हमारे लिए, ठीक है। आई सो ए कार, मैंने कोई कार देखी, मैंने एक कार देखी, कार तो भाई साहब बहुत देखी थी, लेकिन कोई एक जो जिसे मैं जानता नहीं था। जब न जानने की प्रवृत्ति हो तो हम ए आर्टिकल का प्रयोग करते हैं। तो ये कहानी है आर्टिकल के जो है वो मेन पॉइंट्स की। अब बात करते हैं, कोई भी एक प्रश्न उठाकर देखते हैं और उसमें आप जो है वो चार चीजें देखेंगे, ठीक है। कैसे देखेंगे, देखिए हम बात करते हैं किसी भी सेंटेंस में अगर हम नाउन क्या हो, नाउन क्या हो, काउंटेबल सिंगुलर हो, तो हम क्या कर सकते हैं, ए भी कर सकते हैं, एन भी कर सकते हैं और द भी कर सकते हैं। कोई नाउन जो है काउंटेबल प्लूरल हो तो हम क्या कर सकते हैं, या तो द कर सकते हैं या फिर क्रॉस कर सकते हैं। कोई भी नाउन अगर अनकाउंटेबल हो तो हम क्या कर सकते हैं, या तो द कर सकते हैं या क्रॉस कर सकते हैं। ये मेथड आप जो है वो याद रखें और कोई भी एग्जाम्पल ले लीजिए इस दुनिया का, ठीक है, आपको यहीं से होकर गुजरना पड़ेगा। मैं बुक का एक एग्जाम्पल लेता हूं, ठीक है।
ठीक है, हाँ मैं कोई बुक का एग्जांपल लेता हूँ और उसके बाद में आपको इस चीज को अच्छी तरह से देखेंगे आप। हाँ, I have, I have space black and space white dog, ये एग्जांपल ले लिया। अब सुनिए जरा, आई हैव स्पेस ब्लैक और डॉग जो है यहाँ पर अंडरस्टूड है, black dog space white dog, ठीक है। तो यहाँ पर खाली जगह दो चीजों से, ये ब्लैक के पहले यहाँ पर डॉग वर्ड है, इसके लिए यहाँ पर आर्टिकल आने वाला है, और यहाँ पर भी आर्टिकल इस डॉग के लिए आने वाला है, दोनों परिस्थिति। अब ये नाउन है कैसा, यहाँ नाउन कैसा है, काउंटेबल सिंगुलर, यहाँ नाउन कैसा है, काउंटेबल सिंगुलर, दोनों जगह नाउन है। अब इसका मतलब ये भी आ सकता है, ये आ, तीनों आ सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, क्या ये डॉग निर्धारित है, क्या कोई विशेष है कि I have कोई किसी अन्य के साथ में आया है, कोई पता नहीं डॉग कौन सा, आप ऐसे नहीं कह सकते, दुनिया के कोई भी डॉग हो सकता है वहाँ पे, विशेष नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर यह बात हुई कि यहाँ पर क्रॉस लगा दें तो भी गलत वाक्य है, यहाँ पर हमें ए करना पड़ेगा, a black and a white dog, ऐसे करना पड़ेगा। क्यों किया हमने? क्योंकि काउंटेबल सिंगुलर के लिए ए एन आ सकता है या द आ सकता है। अब द क्यों नहीं करा? क्योंकि ये निश्चित नहीं है। दूसरा देखिए, space dog you gave me was very cute, कैसे कह सकते हैं, कोई बात नहीं, कह दीजिए आप, ठीक है। हाँ, अब देखो डॉग वर्ड आया है यानी काउंटेबल सिंगुलर नाउन आया, अब ए एन और द तीनों आ सकता है। You gave me, जो तुमने मुझे दिया था, वॉज वेरी क्यूट। अब देखो दुनिया में बहुत सारे डॉग हैं, दुनिया में बहुत सारे डॉग हैं, लेकिन किसकी बात की जा रही है? उस एक की जो तुमने मुझे दिया था। तो यहाँ पर ये क्या हो गया, निश्चित हो गया, तो यहाँ पर क्या कर देंगे हम, द कर देंगे। तो ये वाली कहानी के लिए काउंटेबल प्लूरल में आ जाइए आप, ठीक है। Books, books are the mean of knowledge, इस तरह से कह सकते हैं, कोई भी सेंटेंस देखें, ठीक है। या फिर थोड़ा सा इसको सही करके लिखते हैं, Books are bought to get knowledge, ये सेंटेंस हुआ। अब यहाँ पर काउंटेबल नाउन कैसा है? Countable plural. अब काउंटेबल प्लूरल के लिए ए एन तो आएगा नहीं, ठीक है, तो यहाँ पर ए और एन को तो साफ मना कर दो कि भाई साहब आपको तो आना ही नहीं है, ठीक है, तो ये तो मना हो गया। अब बचा क्या? द और ये देखो, द और नो आर्टिकल दोनों बच गए। तो क्या books are bought to get knowledge, किताबें ज्ञान प्राप्त करने के लिए खरीदी जाती है, तो कौन सी किताब बताओ, कोई विशेष या सारी? सारी ही। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? नो आर्टिकल आ जाएगा। आ गया कि नहीं आ गया? ठीक है, अब आगे देखिए, space books you want are available now. अब देखो, कोई व्यक्ति जो है वो दुकान पे गया, जाके दुकानदार ने कहा किताबें जो तुम्हें चाहिए, you want, ठीक है, बुक्स you want. मैंने चार किताब बोली थी भाई साहब आपको, क्या आपके पास अवेलेबल है क्या? वो बोले अभी तो नहीं है। दो दिन बाद फोन आया, बुक्स you want, किताबें जो तुम्हें चाहिए थी, आर अवेलेबल नाउ. अब कौन सी किताब हो गई जो उसने लिखाई थी, निश्चित होगी कि नहीं होगी? इसलिए हमने क्या कर दिया, the article लगा दिया। ये वाली कहानी क्लियर हुई, ये क्लियर। अब अनकाउंटेबल के साथ देखो, ठीक है, हाँ जी, अनकाउंटेबल के साथ देखिए, कोई भी अनकाउंटेबल नाउन देखिए, खाली जगह छोड़ा, I have, I have only space milk to take, I have space, I have only space milk to take. अब देखो खाली जगह के बाद क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है। क्या है? अनकाउंटेबल नाउन है। अनकाउंटेबल है तो इसकी श्रेणी में ए और एन को आप हटा दीजिए, ठीक है, हटा दिए, बचा क्या, द और क्रॉस। अब मिल्क कौन से वाला मिल्क है, स्पेसिफाई है किया हुआ है कि नहीं किया हुआ, तो नो आर्टिकल लगा दो इस पे, ठीक है। I have space milk comma you bought from station, ठीक है। I have space milk, अब खाली जगह के बाद में क्या आ गया, अनकाउंटेबल नाउन आ गया। You bought from station, कि दूध कौन सा है, आप ये पूछिए, दूध तो है लेकिन है कौन सा, वो दूध पड़ा है क्या जो स्टेशन से खरीदा। तो यहाँ पर ये वर्ड क्या हो गया, स्पेसिफाई हो गया, तो क्या लगा दो, द लगा दो, इसमें ए एन नहीं आएगा, क्रॉस नहीं आएगा। तो ये कहानी आप कट कर करके देखिए, काटिए चीजों को, तब च-, पता चलेगा कि कैसे यूज किए जाते हैं आर्टिकल, ठीक है। तो ये बात हुई, हम कल इनके रूल्स को शुरू करेंगे, एक एक रूल पढ़ेंगे, कंप्लीट पढ़ेंगे। बने रहिए हमारे साथ और अपने नॉलेज को इंप्रूव करिए, अपनी सफलता को निश्चित करिए। एप्लीकेशन पर आप एक बार जरूर विजिट करेंगे। Within a few days we will start, uh, uh, test series, free test series, तो उसका भी आप जो है भरपूर जो है वो तैयारी करते रहिए, अपने नॉलेज को चेक करिएगा। मिलते हैं अगली क्लास में, धन्यवाद।